नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080। आज बैसाख माह के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा यानी एकम तिथि और दिन शुक्रवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 7 अप्रैल सन 2023। सबसे पहले आइए एक नजर डाल लेते हैं दिन भर की सुर्खियों की तरफ। हर महीने तय होंगे घरेलू गैस के दाम, सस्ती होगी सीएनजी और पीएनजी, केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में लिया बड़ा फैसला। Haryana में बीजेपी का चवालीसवां स्थापना दिवस, छह लाख घरों में लहराए झंडा, सीएम बोले भाजपा कार्यकर्ताओं की पार्टी न कि एक परिवार की। सीबीएसई रिजल्ट को लेकर बड़ी अपडेट, इस दिन घोषित हो सकता है परीक्षा परिणाम। आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के तिरपन हजार पदों पर भर्ती का नोटिस जल्द जारी, बारहवीं पास उम्मीदवारों को मिलेगा मौका, बताएँगे पूरी खबर। युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी आई सामने, दिल्ली पुलिस में जल्द होगी सात हजार आठ सौ तिरासी पदों पर भर्ती, बताएँगे पूरी खबर। सट्टेबाजी और दांव लगाने वाले ऑनलाइन गेम बैन होंगे, सरकार ने जारी की नई एडवाइजरी, कहा मीडिया ऐसे विज्ञापन न दिखाए। इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल में कोलकाता नाइट राइडर्स ने रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को कोलकाता के ईडन गार्डन्स मैदान पर इक्यासी रन के बड़े अंतर से हरा दिया। और अब खबरें विस्तार से। मार्च महीने में पश्चिमी विक्षोभ के चलते बारिश व हवाएँ चलने के बाद बुधवार से मौसम पूरी तरह से साफ हो गया है। बुधवार को अचानक तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की गई, जिस कारण खेतों में पककर तैयार खड़ी हुई फसल की कटाई शुरू हो गई है। गेहूँ कटाई का काम शुरू होते ही कंबाइनों की डिमांड भी बढ़ गई है। सरसों की आवक भी मंडियों में तेज हो गई है। मौसम विभाग ने आगामी दिनों में उत्तर पश्चिमी हवाएं चलने से तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना जताई है। अब अगेती व पछेती गेहूँ की कटाई एक साथ होगी। ऐसे में माना जा रहा है कि आने वाले तीन से चार दिनों में मंडियों में गेहूँ की आवक जोर पकड़ लेगी। हैफेड सरसों को न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी पाँच हजार चार सौ पचास रूपए प्रति क्विंटल पर खरीद रहा है, जबकि निजी खरीदार सरसों में नमी बताकर पाँच सौ रूपए कम दाम दे रहे हैं। सरकार की तरफ से गेहूं की सरकारी खरीद एक अप्रैल से प्रारंभ हो चुकी है। देश में साढ़े छह महीने बाद कोरोना के नए मामले पाँच हजार से ज्यादा आए हैं। बुधवार को पाँच हजार तीन सौ पैंतीस नए मामले मिले, जबकि तेरह लोगों की मौत हो गई। इससे पहले बाईस सितंबर को पाँच हजार तीन सौ तिरासी मामले सामने आए थे। बुधवार को दो हजार आठ सौ छब्बीस लोग इस बीमारी से ठीक भी हुए। फिलहाल देश में पच्चीस हजार पाँच सौ सतासी एक्टिव केस हैं। ये नौ अक्टूबर के बाद सबसे ज्यादा है। तब पच्चीस हजार चार सौ अट्ठासी लोगों का इलाज चल रहा था। आईआईटी कानपुर के वरिष्ठ वैज्ञानिकों ने कहा है कि देश में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण से डरने की आवश्यकता नहीं है। ये सामान्य खांसी जुकाम की तरह रहेगा। अभी बढ़ रहे कोरोना के आंकड़े सिर्फ संख्या है। इतनी बड़ी आबादी में तीस या चालीस केस मिलना गंभीर बात नहीं है, लेकिन देश में मई से रोजाना बीस हजार तक केस आ सकते हैं। कोरोना के डेली केसेज में इजाफा तेज हो गया है। फिलहाल पॉजिटिविटी रेट तीन दशमलव तीन दो परसेंट है। अगर औसत देखें तो मार्च महीने में रोजाना औसतन एक हजार नए केस सामने आ रहे हैं, जबकि अप्रैल महीने में रोजाना औसतन चार हजार मामले आ रहे हैं। देश में मंगलवार को मिले पाँच हजार तीन सौ पैंतीस नए केस में से तीन हजार सात सौ तीस सिर्फ पाँच राज्यों में मिले हैं। इनमें केरल सबसे आगे है, यहाँ तकरीबन दो हजार नए केस मिले हैं। इसके बाद महाराष्ट्र में पाँच सौ उनहत्तर, दिल्ली में पाँच सौ नौ, हिमाचल प्रदेश में तीन सौ नवासी और गुजरात में तीन सौ केस सामने आए हैं। जननायक चौधरी देवीलाल की बाईसवीं पुण्यतिथि Haryana समेत पूरे देश में बेहद श्रद्धापूर्वक मनाई गई। प्रदेश के सभी जिलों में सर्वधर्म प्रार्थना सभा व सामाजिक कार्यक्रमों का आयोजन कर पूर्व प्रधानमंत्री को श्रद्धा सुमन अर्पित किए गए। सीएम मनोहर लाल खट्टर ने ट्वीट कर कहा कि भारत के उप प्रधानमंत्री और Haryana के मुख्यमंत्री पद पर रहे किसानों के मसीहा स्वतंत्रता सेनानी चौधरी देवीलाल की पुण्यतिथि पर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। Haryana की प्रगति में उनका योगदान सदैव सदैव के लिए याद रखा जाएगा। वहीं मुख्य कार्यक्रम नई दिल्ली स्थित ताऊ देवीलाल की समाधि संघर्ष स्थल पर आयोजित किया गया, जिसमें पूर्व मुख्यमंत्री एवं इनेलो सुप्रीमो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, प्रधान महासचिव अभय सिंह चौटाला, प्रदेश अध्यक्ष नफे सिंह राठी, इनेलो के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष हरि सिंह राणा, इनेलो की युवा विंग के राष्ट्रीय प्रभारी कर्ण सिंह चौटाला, महिला प्रकोष्ठ की प्रदेश प्रधान महासचिव सुनैना चौटाला, उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला समेत पूरे प्रदेश से आए इनेलो नेता, कार्यकर्ता एवं गणमान्य व्यक्तियों ने श्रद्धा सुमन अर्पित कर श्रद्धांजलि अर्पित की। इस अवसर पर सर्वधर्म प्रार्थना सभा का आयोजन किया गया। सभी ने जननायक को याद कर उनके दिखाए रास्ते पर चलने का संकल्प लिया। जननायक ने देश में बुजुर्गों के लिए सौ रुपये मासिक पेंशन, कर्ज में डूबे किसानों के कर्जे माफ, किसानों के ट्रैक्टर को कमर्शियल वाहन से हटाकर गड्ढा घोषित करना जैसे कई अहम निर्णय लागू किए। वहीं दुष्यंत चौटाला ने कहा कि भूतपूर्व उप प्रधानमंत्री चौधरी देवीलाल सही मायने में किसान हितैषी थे, जिन्होंने किसान की पीड़ा को बखूबी न केवल समझा बल्कि मुख्यमंत्री बनने के बाद उसे दूर करने का हर संभव प्रयास भी किया। ओलावृष्टि और बारिश से Haryana के गेहूं की चमक फीकी हो गई है। सरकार द्वारा सूबे के सात जिलों से मंगाई रिपोर्ट में इसका खुलासा हुआ है। डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्री पीयूष गोयल को रबी विपणन सीजन 2023-24 के दौरान खरीदे जा रहे गेहूं की गुणवत्ता मानदंडों में छूट प्रदान करने के लिए चिट्ठी लिखी है। Haryana में एक अप्रैल से गेहूं की खरीद प्रारंभ हो चुकी है। डिप्टी सीएम ने केंद्र को भेजी चिट्ठी में लिखा है कि मार्च में कटाई से ठीक पहले बारिश और ओलावृष्टि शुरू हो गई थी, जिसने Haryana में खड़ी फसलों को चौपट कर दिया है। भारी बारिश के कारण गेहूं की फसल की चमक खराब होने के संबंध में प्रमुख खरीद जिलों कैथल, करनाल, कुरुक्षेत्र, फतेहाबाद, सिरसा, जींद और यमुनानगर से रिपोर्ट ली गई है। बार बार होने वाली बारिश और ओलावृष्टि होने से उत्पादन कम हो सकता है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की ओर से मई महीने में खराब फसल का मुआवजा देने की भी बात कही गई है। पुलिस में भर्ती होकर देश सेवा की चाहत रखने वाले युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी सामने आई है। बता दें कि दिल्ली पुलिस में बड़ी संख्या में कांस्टेबलों के पद रिक्त पड़े हैं और जल्द ही इन पदों पर भर्तियां होंगी। एक सवाल के लिखित जवाब में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने राज्यसभा में बताया कि दिल्ली के लगभग सभी पुलिस थानों में एक मार्च तक कांस्टेबलों की कुल सात हजार आठ सौ तिरासी पद खाली है। दिल्ली पुलिस की ओर से साझा की गई जानकारी का हवाला देते हुए नित्यानंद राय ने बताया कि दिल्ली पुलिस ने इन पदों पर भर्ती के लिए कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी को अनुरोध प्रस्तुत किया था और इस पर भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। यानी पुलिस में भर्ती होने का सपना देख रहे युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी सामने आई है। वर्तमान में दिल्ली में छह पुलिस रेंज, पंद्रह जिले और दो सौ नौ पुलिस स्टेशन है। आपको यहाँ पर बताते चले कि दिल्ली पुलिस शायद दुनिया की सबसे बड़ी महानगरीय पुलिस है और यह लंदन, पेरिस, टोक्यो व न्यूयॉर्क से भी बड़ी है।
नौकरी का इंतजार कर रहे युवाओं के लिए एक खुशखबरी और सामने आ रही है। जी हां, आपको बता दें कि आईटीआई धारकों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल युवाओं के लिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय शिक्षुता कम रोजगार मेले का आयोजन होने जा रहा है। Haryana राज्य में स्थित सभी राजकीय और प्राइवेट औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को इस बारे में सूचना भेज दी गई है कि औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान सिरसा में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय शिक्षुता कम रोजगार मेला आयोजित किया जा रहा है। यह मेला दस अप्रैल दो हजार तेईस को सुबह दस बजे प्रारंभ होगा। इसलिए सबसे अनुरोध किया जाता है कि ज्यादा से ज्यादा अभ्यर्थी वहाँ पहुंचे और रोजगार प्राप्त करें। आपको बता दें कि इस रोजगार मेले में अनेक कंपनियां हिस्सा लेने वाली हैं, जो अपनी नौकरी के अनुसार अभ्यर्थियों का चयन करेंगी। उम्मीदवारों को चयनित करके उन्हें रोजगार दिया जाएगा तथा उचित मानदेय भी प्रदान किया जाएगा। सभी इच्छुक छात्र अपने मूल दस्तावेज व दो फोटोकॉपी के साथ इस रोजगार मेले में भाग लेना सुनिश्चित करें। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई की शैक्षणिक सत्र 2022-23 की कक्षा दसवीं और बारहवीं की वार्षिक परीक्षा का सफल आयोजन हुआ है। कक्षा दसवीं की वार्षिक परीक्षाएं 21 मार्च को संपन्न हुई थी, तो वहीं बारहवीं की परीक्षा 5 अप्रैल को समाप्त हुई। बोर्ड की परीक्षा देने के बाद एक तरफ जहां स्टूडेंट्स को राहत भरी सांस मिली है, साथ ही अब रिजल्ट का भी इंतजार कर रहे हैं। सीबीएसई परीक्षा नियंत्रक संयम भारद्वाज ने स्टूडेंट्स को आगाह करते हुए कहा है कि सोशल मीडिया पर प्रसारित होने वाले परिणाम और झूठी खबरों पर ध्यान न दे। बोर्ड ने रिजल्ट तैयार करने की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी है और जब भी रिजल्ट घोषित किया जाएगा तो सीबीएसई बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर ही जारी किया जाएगा। उन्होंने बताया कि मई महीने में कक्षा दसवीं और बारहवीं का परीक्षा परिणाम घोषित कर दिया जाएगा और जल्द ही इस बारे में आधिकारिक घोषणा की जाएगी। परीक्षा परिणाम को तैयार करने में एक महीने से लेकर पैंतालीस दिन का समय लगता है। संभावना है कि मई के दूसरे सप्ताह में बोर्ड द्वारा कक्षा दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। Haryana में बीजेपी का चवालीसवां स्थापना दिवस धूमधाम से मनाया गया। हर घर झंडा मुहिम के तहत सूबे में छह लाख पार्टी कार्यकर्ताओं ने अपने घरों में बीजेपी का झंडा फहराया। इस मुहिम की शुरुआत गुरुग्राम से Haryana के बीजेपी अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ ने की। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने भी मुहिम के तहत विधायक दल कार्यालय में पार्टी का झंडा फहराया। इस दौरान मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि पार्टी की जनहित की नीतियों के कारण ही इतने कम समय में भाजपा विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी बनकर उभरी है। भाजपा एक परिवार के रूप में कार्य करती है, जबकि अन्य राजनीतिक पार्टियां परिवार के लिए काम करती है। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने झंडा फहराने के दौरान कहा कि पहले बीजेपी की दो सीटें ही थी, लेकिन जनहित की नीतियों के कारण आज बीजेपी देश के साथ ही विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी है। यहाँ तक कि देश के अधिकांश राज्यों में भाजपा अपनी सरकार बना चुकी है। आने वाले समय में भी भाजपा Haryana में होने वाले लोकसभा और विधानसभा में जीत दर्ज करेगी। अनिल विज ने कहा कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी और दीनदयाल उपाध्याय ने अंत्योदय की विचारधारा को लेकर जिस दल की शुरुआत की थी, वो आज उन्नीस सौ अस्सी से लेकर भारतीय जनता पार्टी बनकर उस विचारधारा को आगे बढ़ाने का काम कर रही है। Haryana में अगले साल विधानसभा चुनाव से पहले भाजपा ने राज्य में सियासी दबदबे वाले चौटाला परिवार से जुड़े वोट बैंक को साधने के लिए एक बड़ा दांव चल दिया है। भाजपा ने स्वर्गीय चौधरी देवीलाल के पोते और भाजपा नेता आदित्य देवीलाल को Haryana मार्केटिंग बोर्ड का चेयरमैन बना उनका राजनीतिक कद बढ़ा दिया है। आदित्य देवीलाल सिरसा जिले के पहले ऐसे जिलाध्यक्ष और नेता हैं जिसे पार्टी ने दूसरी बार चेयरमैन बनाया है। इससे पहले वे Haryana state cooperative agriculture and rural development board limited के चेयरमैन भी रह चुके हैं। भाजपा ने इस दांव के जरिए पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी देवीलाल के परिवार के बीच राजनीतिक प्रतिद्वंदिता और आने वाले समय में जेजेपी इनेलो से मिलने वाली चुनौतियों को देखते हुए ये खेल खेला है।
उत्तर प्रदेश में जल्द ही आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के हजारों पद पर भर्ती की जाएगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक यूपी में बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार विभाग तिरपन हजार आंगनबाड़ी के पदों को भरने जा रहा है। यूपी में कई साल से आंगनबाड़ी के पदों पर भर्ती नहीं हुई है, इसी वजह से राज्य में हजारों की संख्या में पद खाली है। उम्मीद जताई जा रही है कि अप्रैल महीने के अंत या फिर मई के पहले हफ्ते में भर्ती नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। उम्मीदवार अधिक जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते रहे। आवेदन करने वाले उम्मीदवारों का बारहवीं क्लास पास होना जरूरी है। भर्ती के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की उम्र सीमा की बात करें तो 35 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इससे पहले आंगनबाड़ी पद के लिए आवेदन करने के लिए योग्यता दसवीं पास थी और अधिकतम उम्र 45 साल थी। इसे अब बदला जा रहा है। योग्यता बारहवीं पास तो अधिकतम उम्र 35 वर्ष तय की जाएगी। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने गुरुवार को रेपो रेट में इजाफा न करने का फैसला किया, यानी ब्याज दर छह दशमलव पाँच शून्य परसेंट बनी रहेगी। इससे लोन महंगे नहीं होंगे, वहीं ईएमआई भी नहीं बदलेगी। इससे पहले आरबीआई ने रेपो रेट में लगातार छह बार इजाफा किया था। आरबीआई के फैसले से पहले एक्सपर्ट अनुमान लगा रहे थे कि रेपो रेट में शून्य दशमलव दो पाँच परसेंट का इजाफा किया जा सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि हाल ही में Federal Reserve, European Central Bank, Bank of England समेत दुनिया के तमाम सेंट्रल बैंकों ने ब्याज दरें बढ़ाई थी। वहीं आरबीआई ने दो हजार बाईस तेईस में छह बार ब्याज दरों में दो दशमलव पाँच शून्य परसेंट की बढ़ोतरी भी की है। फरवरी 2023 में ब्याज दरें छह दशमलव पाँच शून्य परसेंट कर दी गई थी। छह बार दरें बढ़ाने के बाद इसमें बढ़ोतरी रोकी गई है। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा कि इकोनॉमी में जारी रिकवरी को बरकरार रखने के लिए हमने पॉलिसी रेट में कोई बदलाव नहीं किया है, लेकिन जरूरत पड़ने पर हम स्थिति के हिसाब से कदम उठाएंगे। तमाम ग्लोबल टेंशन के बीच भारत की इकोनॉमी मजबूत बनी हुई है। Haryana के लोगों को अब प्राइवेट अस्पतालों में सरकारी स्वास्थ्य बीमा योजनाओं का लाभ जल्दी मिल सकेगा। Haryana के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने विभिन्न स्कीमों में निजी अस्पतालों की सूचीबद्ध किए जाने की प्रक्रिया आसान कर दी है। इसके लिए उन्होंने ऑनलाइन पोर्टल की शुरुआत की, जिसके जरिए अस्पतालों को ऑनलाइन सूचीबद्ध प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। यह सॉफ्टवेयर लॉन्च करने वाला Haryana देश भर में पहला राज्य बन गया है। इस सॉफ्टवेयर को पायलट आधार पर पंचकुला जिला में लागू किया जाएगा तथा इसके उपरांत राज्य के अन्य जिलों में लागू किया जाएगा। इस सॉफ्टवेयर की शुरुआती प्रथम चरण में ड्रग विंग के लिए की गई है तथा द्वितीय चरण में फूड विंग को शामिल किया जाएगा। निरीक्षण के लिए अधिकारी के मोबाइल ऐप पर रैंडम लाइसेंसधारी यूनिट के नाम जाएंगे। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के लिए भिवानी दौरा भारी पड़ता जा रहा है। पहले जज के प्रति की गई टिप्पणी को लेकर बयान वापस लेना पड़ा, तो अब अनुसूचित जाति ने सीएम मनोहर लाल को लीगल नोटिस भेजा है। भिवानी के गांव के दौरे के दौरान गांव धलाना में मुख्यमंत्री ने एक जन संवाद के दौरान अनुसूचित जाति के लिए प्रतिबंधित शब्द का प्रयोग किया, जिसकी वीडियो वायरल होने के बाद अनुसूचित जाति ने मुख्यमंत्री की भाषा पर आपत्ति जताई है। दलित अधिकार कार्यकर्ता वकील रजत कलसन ने इस मामले में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को कानूनी नोटिस भेजा है, जिसमें मुख्यमंत्री से मांग की गई है कि इस मामले में वे प्रदेश के अनुसूचित जाति समाज की जनता से माफी मांगे। मुख्यमंत्री को भेजे गए लीगल नोटिस में उनसे मांग की गई है कि मुख्यमंत्री पंद्रह दिन के अंदर इस शब्द के इस्तेमाल के बारे में social media, print media, digital media तथा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में बयान जारी कर माफी मांगे, नहीं तो समाज की तरफ से उनके खिलाफ उचित कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
जल्द ही सीएनजी और पीएनजी के दाम कम होने वाले हैं। पीएम नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में गुरुवार को कई अहम फैसले हुए हैं। मंत्रिमंडल ने घरेलू प्राकृतिक गैस कीमत निर्धारण के नए फार्मूले को मंजूरी दे दी है। साथ ही सीएनजी और पाइप से आपूर्ति की जाने वाली रसोई गैस की कीमतों पर अधिकतम सीमा तय की है। नए फार्मूले के तहत अब घरेलू प्राकृतिक गैस की प्राइसिंग अंतर्राष्ट्रीय हब गैस की जगह इम्पोर्टेड क्रूड के साथ लिंक होगी। घरेलू गैस की कीमत अब भारतीय क्रूड बास्केट के वैश्विक दाम के मंथली एवरेज का दस परसेंट होगी। इसे हर महीने सूचित किया जाएगा। इससे पीएनजी व सीएनजी फर्टिलाइजर प्लांट आदि को फायदा होगा, जिससे सीधा फायदा आम घरेलू उपभोक्ता से लेकर किसानों, गाड़ी चलाने वालों को होगा। अब तक सरकार हर छह महीने यानी एक अप्रैल और एक अक्टूबर को प्राकृतिक गैस की कीमत तय करती थी। शेयर बाजार में तेजी देखने को मिली है। सेंसेक्स 143 अंक चढ़कर उनसठ हजार आठ सौ बत्तीस के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी की बात करें तो बयालीस अंक चढ़ा, ये सत्रह हजार छह सौ के स्तर पर पहुंच गया। सेंसेक्स के तीस शेयरों में से सत्रह शेयरों में तेजी तो वहीं तेरह में गिरावट देखने को मिली। अडानी ग्रुप के सभी दस शेयरों में तेजी देखने को मिली। अडानी एंटरप्राइजेज का शेयर तीन दशमलव दो दो परसेंट चढ़ा। वहीं केनरा बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट यानी एफडी कराने वालों पर अब आपको ज्यादा ब्याज मिलेगा। बैंक ने एफडी पर मिलने वाले ब्याज में बढ़ोतरी की है। अब केनरा बैंक में एफडी कराने पर चार परसेंट से लेकर सात दशमलव दो पाँच परसेंट तक ब्याज मिलेगा। वहीं वरिष्ठ नागरिकों को चार परसेंट से लेकर सात दशमलव सात पाँच परसेंट तक ब्याज ऑफर किया जा रहा है। नई ब्याज दरों के अनुसार अगर अब आप केनरा बैंक में एक साल के लिए एफडी कराते हैं तो आपको सालाना सात परसेंट की दर से ब्याज मिलेगा। वहीं दो साल की एफडी पर छह दशमलव आठ पाँच परसेंट ब्याज मिलेगा। बैंक चार सौ चौवालीस दिन की एफडी पर सात दशमलव दो पाँच परसेंट ब्याज ऑफर कर रहा है। एफडी से मिलने वाला ब्याज पूरी तरह से टैक्सेबल होता है। भारतीय सराफा बाजार में चौबीस कैरेट के दस ग्राम सोने की कीमत साठ हजार पाँच सौ पिचहत्तर रूपए है, जबकि नौ सौ निन्यानवे शुद्धता वाली चांदी यानी सिल्वर की प्राइस की बात करें तो तिहत्तर हजार नौ सौ पैंसठ रूपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। उधर एक डॉलर का रेट इक्यासी रूपए अठासी पैसे के स्तर पर बंद हुआ। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi news. नमस्कार।